कि बेटी शिल्पी को मुकेश पसंद होता है, लेकिन दोनों के बीच हैस्यत की दिवार खड़ी होती है, और फिर, कहीं नौकरी कर लो न, क्या हमेशा ये लोही की सुलाकों के पीछे भागते रहते हो, कितनी मैनद करते हो? शिल्पी नौकरे से कुछ नहीं होगा, तुम लोगों की हैस्यत तक पहुँचना है, तो अपना है बिजनस करना पड़ेगा, परना तुम्हारे पापा किसी और से तुम्हारी शादी करवा देंगे, अच्छा, ऐसे किसे करवा देंगी, मैं तो तुम से ही शादी करूंगी, लेकिन साथगी इतनी की क्या कहना, बेटा शिल्पी, कल तुमको देखने लड़के वाले आने वाले हैं, तयार रहना, मैंने तुम्हारी मा को समझा दिया है, घर के सारे नौकर चाकर को वो समझा देगी किस वागत कैसे करना है, कैसी बात कर रहे हैं पापा, मैं तो किसका बेटा है, वो स्टेल किंग सिंगानिया का या वो जो बड़े जुलरी वाले हैं, मैता उनका, नहीं नहीं पापा, वो अपना ही काम करता है, लेकिन अस्टाबलिश नहीं अभी, पापा, वो आपकी पास तब आएगा, जब कुछ बन जाएगा, आप प्लीस थोड़ा सब वक्त दे दीजिए, पेता को शिल्पी की बात पर गुस्सा आजाता है, वो उससे कुछ नहीं कहते और शिल्पी की मा के पास जाते हैं, ये संसकार देकर बढ़ा किया तुमने शिल्पी को, और कैसे मैं किसी भिखारी के साथ उसकी शादी कर दू, कौन है ये मुकेश, म कहें कि मैं शादी करना चाता हूं, तो मैं शादी कर दू, कान खोल कर सुन लो, कल उसे अच्छे से तयार कर देना, क्योंकि जो लड़का मैंने देखा है शिल्पी के लिए, वो करोड़ पतिक घर का बेटा है, समझी, लाख मना करने पर भी, शिल्पी को उस लड़के से मिल करती हो, क्योंकि मैं भी किसी और से प्यार करता हूं, लेकिन शादी तो हम दोनों को ये करनी होगी, जानती हो ना, ये बिजनेस और ये सवरा कुछ, शिल्पी को समझ में नहीं आता कि वो क्या कह रहा है, लेकिन वो समझ जाती है कि वो लड़का भी किसी और से प्यार करता पिता जी वो भी कह रहा था कि वो किसी और से प्यार करता है आ तो करने दो ना हमने तो नहीं रोका तुम अपना देखो शादी के लिए हां करकर गया है वो लेकिन क्यों अरे वो और मैं दोनों ही एक दुसरे से प्यार नहीं करते पिर शादी क्यों कर ले पापा एक पार सिर् के कहने पर, फॉर्मलिटी के लिए ही सही, लेकिन मुकेश को घर बुला लेती हैं, देखो, ज्यादा वक्त नहीं दे पाऊंगा, ये बताओ के शादी के बात कहां रखोगे उसे, दो कमरे के मकान में, नई सर, मैंने दो साल के बात का सारा प्लान कर लिया है, मैंने आयन इंड करने आये हो, मुकेश समझ जाता है कि उसके पिता, शिल्पी की शादी उससे कराने के मूद में नहीं है, फंड आप कभी दे भी नहीं पाएंगे मुझे, मुझे तो सिर्फ शिल्पी चाहिए, मैं उसके बिना नहीं रह सकता सै, मैं उसे बहुत खुश रखूँगा, वो त काम काज की आदत नहीं, अभी वो समझ नहीं रही लेकिन तुम तो समझो, मैं किसी भी हालत में शिल्पी की शादी तुम से नहीं करवा सकता, मुकेश पिता से लाख मननत करता है, लेकिन वो नहीं मानते, शिल्पी की शादी उस अमीर लड़के से हो जाती है, शादी के बा बात कर रहे हैं, अब हम लोगों की शादी हो गई है, आप कैसे किसी और लड़की के साथ जा सकते हैं, अरे मैंने तो तुम्हें शादी के पहले ही बता दिया था, कि मेरी कुछ गर्फ्रेंट्स है, अब प्लीज ये टिप्पिकल बीवी वाला रोना दोना शुरू मत कर दे न शिल्पी पिता की घर जाती है और माता पिता को सारी बात बता देती है, इतना गंदा इंसान निकलेगा, मैंने तो सोचा ही नहीं था, अरे क्यों कराई मेरी फूल जैसी बेटी की शादी है ऐसे घर में, और तो क्या हो गया, शुरूर शुरूर में हर घर में ऐसा होता है, दिरे दिरे ठीक हो जाएगा, और वैसे भी उन लोगों के साथ हम लोगों की एक बड़ी डील फाइनल हुई है, समझी, उन लोगों से रिष्टा बना कर रखो तब ही पैसों की बारिश होगी, भापा, अब समझ में आया, कि आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मुकिश आप जा रही हूँ, लेकिन इस घर में कभी पैर भी नहीं रखोगी, आपने मुझे सामान की तरह इस्तवाल किया, मा शिल्पे को बहुत रोपती है, लेकिन वो एक नहीं सुनती, कुछ समय बाद, शिल्पे, मुझे नहीं लग रहा कि आप हम दोनों के बेच ये शादी और रह मैं किसी और से शादी करना चाहता हूँ, वैसे तुम परिशान मतो ना, तुमारे पापा के साथ हम लोगों की डील जो चल रही है ना वो नहीं रुकेगी, तुम बहुत अच्छी लड़की हो, ठीक है, मैं जा रही हूँ, तलाक की पेपर में साइन करके, लेकिन एक शर्त ह मैं कहा गई, ये बात मेरे पिता तक नहीं पहुंशनी चाहिए, शिल्पी घर छोड़कर चली जाती है, वो एक नौकरी करती है और अपना जिवन खुद संभालती है, लेकिन एक दिन, शिल्पी जी, आप से मालिक मिलना चाहते हैं, मुझ से क्यों, शिल्पी मालिक की कमरे म में जाती है, जहां सामने मुकेश होता है, अरे आप, आपको दिकत बहुत कुशी हुई, बहुत बड़े आत्मी बन गया है, थैंक्स, पर तुम्हें नौकरी करने की क्या जरूरत पड़ गई, मैंने तो सोचा भी नहीं था कि तुम मेरी शिल्पी होगी, तब ही वहां शिल अगर हमें नहीं मिली तो हम बर्बाद हो जाएंगे, वैसे अब तुम चाहो तो शिल्पी की शादी मैं तुम से कराने को तयार हूँ, बहस करिये पापा, ये क्या सौधा लखा रखा है आपने, जिस कंपनी से आपकी डील हो, अपनी बेटी की शादी उसी के घर करा देते ह शिल्पी मुकेश से माफी मांगती है और वहाँ से जाने लगती है कि मुकेश उसे रोक लेगा है, रुको शिल्पी, ये सब कुछ तुमारे लिए है, ये कंपनी, ये नाम सिर्फ तुम से शादी करने के लिए ही खड़ा किया था, मैं आज भी तुम से बहुत प्यार करता ह झाल